तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बाल विकास एवं मनोविज्ञान से संबंधित जो है 50 महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछली जो है 9-10 साल की परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं। इस प्रश्न पत्र में मैंने डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन जो है उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है, देखिए, शिक्षा का बैंकिंग मॉडल निम्न में से किसके लिए अच्छा है। याद रखिए ना, ये बैंकिंग मॉडल की बात कर रहा है। तो बैंकिंग मॉडल की जब भी बात आए ना, तो बैंकिंग मॉडल जो पुराना जो पद्धति है ना, पुराना पद्धति का मतलब जो रटंत पद्धति है ना, उसे ही बैंकिंग मॉडल जो है कहा जाता है। तो आप लोग ख्याल कीजिएगा, बैंकिंग मॉडल का ऑप्शन जब भी आए ना तो आप उसी को ध्यान में रख के जो है ना आप जो है आंसर लीजिएगा। तो बैंकिंग मॉडल का जो है ज्ञान की प्राप्ति, बस, ठीक है, ज्ञान कैसे मिला, क्या मिला, इससे मतलब नहीं है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन प्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आता है। ठीक है, कौन प्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आता है, तो याद रखिए ना, इसमें जो है ऑप्शन आएगा आपके पास, कौन आएगा, चित्रावली, सॉरी चित्रावली नहीं, अधिपारदर्शक जो लालटेन है वो जो है प्रक्षेपित सामग्री के अंतर्गत आएगा। प्रक्षेपित सामग्री का क्या मतलब है यहाँ पर, मतलब वही है कि जैसे प्रोजेक्टर है ना, प्रोजेक्टर में किसी चीज़ को ये करते हैं तो वो सामने डिस्प्ले होता है, तो यही जो है एक अधिपारदर्शक लालटेन क्या है, वो एक सहायक सामग्री की तरह जब इसको यूज करते हैं तो वो प्रोजेक्टर की तरह जो है काम आता है। ये इसका बेसिक मतलब है और कुछ। छात्रों के सीखने से संबंधित समस्या का सर्वोत्तम उपाय है। सीखने से संबंधित समस्या है और आपको क्या करना चाहिए, तो कड़ी मेहनत का सुझाव देना, एक्स्ट्रा क्लास का संचालन, निदानात्मक शिक्षण, प्रोत्साहन देना। सही आंसर क्या है आपके पास, तो सही आंसर है इसका निदानात्मक शिक्षण देना। ठीक है ना, निदानात्मक शिक्षण देना पड़ेगा आपको, तभी बच्चा जो है उसकी समस्या का जो है सॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, मनोविज्ञान एक आधारभूत विज्ञान है, किसने कहा था, तो ये कहा था स्किनर ने ना। ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा, ये किसने कहा था, स्किनर ने कहा था। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन प्रभावी स्कूल अभ्यास का उदाहरण है। प्रभावी स्कूल अभ्यास निरंतर मूल्यांकन करना, शारीरिक दंड देना, व्यक्तिगत शिक्षा देना और प्रतिस्पर्धी कक्षा देना। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है व्यक्तिगत शिक्षा देना। ठीक है ना, व्यक्तिगत शिक्षा देना, ध्यान रखिए ना। इसका आउट रीच क्या है कि प्रत्येक छात्र को उसके हिसाब से जो है आपको फोकस करना है। यही बाल केंद्रित शिक्षा का नियम है कि जो शिक्षार्थी है उसको उसके स्तर के हिसाब से आपको पढ़ाना है, स्टडी करना है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक उत्तम उपलब्धि परीक्षण का उदाहरण नहीं है। तो देखिए, उपलब्धि परीक्षण में यदि अनिश्चितता होगी, क्या होगी, यदि अनिश्चितता होगी तो वो कहना चाहिए सही नहीं है। ठीक है, तो इसलिए सही आंसर क्या है आपके पास, दूसरा है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से एक विद्यालय के सबसे के लिए सबसे बड़ी समस्या है ना, इसको बहुत सारे ये डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन है ना, आपको कहना चाहिए निर्णय लेना है तो सबसे बड़ी समस्या क्या है, याद रखिए ना, सबसे बड़ी समस्या शिक्षक का अभाव ही है, ठीक है। अरे भाई शिक्षक ही नहीं रहेगा तो कहाँ से आप जो है अच्छा से पढ़ा पाओगे, बाकी सब चीज़ वो ज़रूरी नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। मनोविज्ञान प्रारंभ में किस विषय का अंग था? तो ये अंग था आपका दर्शन शास्त्र का ना, ख्याल रखिएगा ये दर्शन शास्त्र का जो है अंग था, ये फैक्ट है ये। बहत्तर देखिए, मूल्य प्रत्येक व्यक्ति में निहित है, यह क्या है? ये आदर्शवाद है। क्या है ये? आदर्शवाद है, क्योंकि ये आदर्श स्थिति है। कहाँ मूल्य सब व्यक्तियों में निहित रहता है? यहाँ तो देखो तो हर आदमी जो है उधर घूस खा के पूरा जो है, अभी रेलवे में देखिए एक्सीडेंट हुआ है, ये सब क्यों है? कारण कि आदमी में मूल्य नहीं है, नैतिक मूल्य नहीं है, अपने कार्य के प्रति लापरवाही है, इसलिए चीज़ हो रहा है। तो आदर्शवाद यही कहता है कि भाई सब में है काकि, लेकिन ये आदर्श स्थिति है। निम्नलिखित में से किसने शिक्षण कौशल समाहित है? किसमें जो है शिक्षण कौशल जो है समाहित है? देखो, श्याम पट लिखना, प्रश्न पूछना, व्याख्या करना, इस सब में शिक्षण कौशल समाहित है भाई, सब में जो है समाहित है, इसलिए सही आंसर क्या होगा आपका? चौथा होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। शिक्षण को प्रभावित करने वाली शिक्षक की अभिवृत्ति पक्ष से आप क्या समझते हैं? शिक्षण को प्रभावित करने वाली शिक्षक की अभिवृत्ति पक्ष से आप क्या समझते हैं? भावात्मक पक्ष, संज्ञात्मक पक्ष, सामाजिक पक्ष और मनोगत्यात्मक पक्ष। ये सुधार लीजिएगा, मनोगत्यात्मक हो गया है। देखो, शिक्षण को प्रभावित कौन करेगा, ठीक है, और शिक्षक का जो एटीट्यूड क्या है, भावात्मक पक्ष, संज्ञानात्मक पक्ष। तो इसका जो सही आंसर बन रहा है वो है भावात्मक पक्ष, ठीक है। याद रखिए ना, बहुत सारे शिक्षक ऐसे होते हैं जिनसे बच्चे लोग जुड़ जाते हैं। हमारे स्कूल में एक मैडम थी, तो हमने बहुत दिन के बाद हमको खुद ही ध्यान नहीं आ रहा था, लेकिन हमने देखा कि बच्चे उनसे जुड़ते हैं। वो मैडम जो भी जो है बाल में लगा के आती है, बच्चे लोग एक दो दिन बाद वो चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। तो ये क्या चीज़ है ना, वहाँ मैडम जो है बच्चों से ना भावात्मक रूप से जुड़ गई, तो ये इसका मतलब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाषा के अर्जन और विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? ठीक है ना, देखिए भाषा के विकास के लिए सर्वाधिक जो है ना संवेदनशील अवधि कौन सी है? तो सर्वाधिक जो संवेदनशील अवधि अवधि है ना वो होती है प्रारंभिक बाल्यावस्था। तो सही आंसर क्या होगा आपके पास? यहाँ पर सही आंसर होगा दूसरा, ठीक है, ये पहले वाला, ये दूसरा जो है सही आंसर है। नेक्स्ट बढ़ते हैं।
बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करने में से किसका उदाहरण? प्रबलम, अनुबंधन, मॉडलिंग, पाठ या ढांचा। तो आप लोग एक चीज़ याद रखिए ना, इसका जो सही आंसर है पाड़ या ढांचा। और ये कहाँ से आए जानते हैं? वाइगोत्स्की का जो सामाजिक सांस्कृतिक जो सीखना का जो नियम है ना, उससे आया हुआ है। वाइगोत्स्की का एक और वीडियो जो है मेरे चैनल पे जल्दी ही आने वाली है और वहाँ आपको मिल जाएगी। इसके फोल्डिंग भी ना उसी से संबंधित है। याद रखिए ना, अगर आप शिक्षक से संबंधित परीक्षा दिला रहे हैं ना तो आपको पियाजे है तो और वो थॉर्नडाइक है, इसके साथ वाइगोत्स्की है और एक और वो क्या बोलते हैं उनको, कोहलर। ये चीज़ों को ना इनका जो सिद्धांत उनको आप जो है हिसाब से पढ़ ही लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। आठवां, निम्नलिखित में से व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? तो मूर्त जीन पियाजे ने जो है ना संज्ञानात्मक विकास को कितने अवस्था में बांटा था? चार अवस्था में बांटा था। और जो है मूर्त संक्रियात्मक जो है ना वो चौथा था, लास्ट था। तो चौथा का जो उसमें जो आंसर संरक्षण कक्षा समावेशन है, ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये डबल क्लिक हो गया ऐसे ही, तो पीछे करना पड़ेगा। डिसलेक्सिया के प्राथमिक लक्षण क्या हैं? ठीक है ना, तो डिसलेक्सिया के प्राथमिक लक्षण क्या हैं, बहुत सारे लोग इसको आंसर देते हैं, कहना चाहिए इसमें तो ऑप्शन नहीं है, इसमें वो लिखने में त्रुटि को है ना उसको दे देते हैं, जबकि वो नहीं है। इसका जो धारा प्रवाह पढ़ने की क्षमता है ना वो सही आंसर है, तीसरा अर्थात। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से संरचनावादी ढांचे, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव लर्निंग, ठीक है, और आज जो बाल केंद्रित शिक्षा हम पढ़ रहे हैं ना उसमें कंस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्टिव लर्निंग ही ना काम कर रही है, ठीक है ना, तो इसलिए इस चीज़ को याद रखिएगा। और अधिगम प्राथमिक रूप से क्या है, तो प्राथमिक रूप से सही आंसर इसका अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। छात्र केंद्रित शिक्षा की क्या विशेषता है? ठीक है ना, छात्र केंद्रित शिक्षा की सबसे बड़ी विशेषता है बच्चों के अनुभव को प्रमुखता देना। बाकी सब जो है ना, तो छात्र केंद्रित की जो, हाँ इसको देख लिए हैं, जो बाकी जो तीनों है ना वो आ, कहना चाहिए वो शिक्षक केंद्रित शिक्षा के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित अवधि में किसमें शारीरिक विकास जो है तीव्र गति से घटित होता है? तो शारीरिक विकास जो है तीव्र गति से घटित होता है शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल्यावस्था में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है? ठीक है, तो याद रखिए ना, पहला सामाजिक एजेंसी जो है परिवार एवं क्या है, मीडिया है, ठीक है ना, परिवार एवं मीडिया है। और दूसरा वाला जो है वो क्या है, विद्यालय एवं मीडिया है, ठीक है ना। पहली पाठशाला हमेशा परिवार मानी जाती है, दूसरा विद्यालय है। नेक्स्ट, यदि किसी परीक्षण में कोई परीक्षकों द्वारा उत्तर पुस्तिका जांचने के बाद समान अंक पाता है तो वह परीक्षण है, ठीक है ना। किसी पर, कोई परीक्षकों द्वारा, मतलब कई परीक्षक एक ही पेपर को जांच रहे हैं और उसके बाद उनको एक ही अंक, एक ही सम अंक मिल रहा है, सबको मान लीजिए समान अंक मिल रहा है, तो इसका तात्पर्य है वो क्या है, भरोसे के लायक है, विश्वसनीय। वह परीक्षण जो व्यक्ति की जांच करने के पश्चात किसी एक या अधिक क्षेत्र में उनकी विशेषताओं एवं कमियों को बताता है वह है, वो है निदानात्मक परीक्षण, ठीक है। ये याद रखिए ना, ये निदानात्मक परीक्षण को कहीं ना कहीं से एक ना एक बार जो है पूछेगा। 64 देखिए, सबसे सफल शिक्षक वह होता है जो छात्रों के विकास में रुचि लेता है, अनुशासन बनाए रखता है, अच्छे अंक देता है, नियमित गृह कार्य देता है। तो इसमें कहीं देखने की जरूरत नहीं है, पहला आंसर ही सही है। छात्रों के विकास में क्या लेता है, वो रुचि लेता है। सरकार की योजना अनुसार शिक्षा है पूर्व, पूर्व जो है ना वो पूंजी निवेश है। पहले आपको जो है पूंजी निवेश करना पड़ेगा, <laughs> बाद में आपको जो है रिटर्न मिलेगा। और ये होता ही है, शिक्षा से बड़ा जो है ना रिटर्न कोई नहीं देता। भारत में प्रथम खुला विद्यालय स्थापित हुआ था, तो ये हुआ था 1989 में। नेक्स्ट, अनुसंधान व खोज की विधि है, तो याद रखिए ना, अनुसंधान और खोज की विधि ना आगमन विधि ही है। ऐसा क्यों है? आगमन विधि में ना बच्चे को स्वयं जो है विभिन्न चीज़ों को निरीक्षण, उनका अवलोकन, उनका प्रयोग करने के बाद जो है वो किसमें पहुंचते हैं, अपने परिणाम पर पहुंचते हैं, अधिगम पर पहुंचते हैं, अर्थात सामान्य से विशिष्ट की ओर चलते हैं। अनुसंधान में भी वही चलते हैं, छोटे-छोटे चीज़ों को जोड़ते जाते हैं, अंत में हम परिणाम पर पहुंचते हैं। तो इसलिए ये क्या है, अनुसंधान जो खोज है वो है आगमन विधि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के अनुसार इसके फोल्डिंग है। देखिए इसको फोल्डिंग वाला बात आ गया ना, देखो बच्चे पर ध्यान रखना, बच्चे को प्रोत्साहित करना, बच्चे को किन्हीं लोगों द्वारा टेम्परेरी हेल्प देना, बच्चे का डायग्नोस्टिक करना, ठीक है ना। सही आंसर है इसके फोल्डिंग मतलब टेम्परेरी हेल्प देना है, ठीक है। चैनल पे बने रहिए, इसके संबंध में एक जो है कंप्लीट वीडियो आने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के अनुसार, तो वाइगोत्स्की के अनुसार देखिए पहले बच्चे में विचार पैदा होते हैं, बाद में भाषा, दोनों साथ साथ पैदा होते हैं। पहले भाषा पैदा होता है, बाद में विचार, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है एक। याद रखिए ना, जो जीन पियाजे है ना वो ठीक इसके अपोजिट है, उसके हिसाब से पहले भाषा पैदा होता है, बाद में विचार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मृति और समझ स्तर के शिक्षण मॉडल के सिंटेक्स में कौन सा चरण जो है प्रमुख है? तो पहला चरण है इसमें अन्वेषण चरण, वो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किया था। याद रखिए ना, अधिगम का सिद्धांत जो है प्रतिपादित नहीं किया था बी एस ब्लूम ने। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं। व्यक्ति को मापने की विधि थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट है, तो ये कहना चाहिए फैक्ट है कहना चाहिए। इसका जो सही आंसर है प्रक्षेपण तकनीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विकास के निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा गलत है? तो गलत है देखो, विकास संयोग का परिणाम नहीं होता। ठीक है, विकास संयोग का परिणाम बिल्कुल नहीं होता। सही आंसर क्या है आपके पास? दो है। एनी सुलियन जिन्होंने हेलन केलर के ट्यूटर के रूप में काम किया था, किससे पीड़ित थी? तो एनी सुलियन जो है वो दृश्य हानि से वो पीड़ित थी। ठीक है, राइट आंसर इज डी. पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था क्या है? तो दूसरी अवस्था बोल रहे हैं ना, प्राक संक्रियात्मक काल। ठीक है, ये संवेदी वाला फर्स्ट है, ये लास्ट है, और ये क्या है आपका थर्ड है। ये पहला, ये दूसरा, ये वाला तीसरा, ये चौथा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। किस प्रकार का मूल्यांकन विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करता है? तो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों का आप डायग्नोस्टिक जो है करेंगे तभी आपको जो है पता चलेगा। विशेष शिक्षा के संदर्भ में शामिल है, विशेष शिक्षा से संबंधित जो है यही है गैर भेदभावपूर्ण पहचान और मूल्यांकन। क्लियर, ये पॉजिटिव आंसर है इसमें। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। दो से आठ वर्ष की आयु के बच्चों के लिए विकास पैटर्न मोटर, सामाजिक, भावनात्मक, संवेगात्मक के साथ शामिल है। देखिए बच्चा कितने साल का है, दो से आठ साल का है ना, इस चीज को याद रखिए। अनुकूलन क्षमता या कौशल, संप्रेषण क्षमता या कौशल, भाई दो से आठ साल का बच्चा कहाँ संप्रेषण कौशल करेगा? अनुकूलन क्षमता या कौशल ये भी सही नहीं है। लेखन तो करेगा ही नहीं। सही आंसर है भाषाई क्षमता या कौशल। दो से आठ साल का बच्चा जो है भाषा में पकड़ बनाने की कोशिश करता है। नेक्स्ट, व्यक्तित्व विकास की अवस्था है, व्यक्तित्व विकास की अवस्था है तो अधिगम एवं वृद्धि। ठीक है, राइट आंसर इज फर्स्ट.
परिपक्वता का संबंध है, तो परिपक्वता जो है विकास से रिलेटेड है, डेवलपमेंट से। नेक्स्ट, तनाव और क्रोध की अवस्था है, ये मान के चलना, ये किशोरावस्था वाला जो है ना, कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं आपसे पूछेगा ही पूछेगा, इसको आप मिस मत कीजिएगा। एक बच्चे के मानसिक आयु बारह एवं वास्तविक आयु दस वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? इसके लिए देखो एम मानसिक आयु एम ए बटा एक्चुअल आयु है ना, तो इस टाइप से एम ए बटे ए सी एम सी गुणित हंड्रेड, ठीक है, मेंटल एज अपान जो है रियल एज इंटू हंड्रेड, तो बारह बटे दस गुणित सौ, तो जो है बारह दहम एक सौ बीस आना चाहिए। तो राइट आंसर क्या है आपके पास? तीसरा। नेक्स्ट, परामर्श का उद्देश्य है बच्चों को समझना, बच्चों की कमियों कारण का पता लगाना, बच्चों के समायोजन में सहायता करना, उपरोक्त सभी। तो यहाँ देखिए परामर्श का तात्पर्य यहाँ पर होना चाहिए बच्चों को समझना भी है, बच्चों को कमियों कारण का पता लगाना है, समायोजन भी सहायता करना है। तो सही आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। शिक्षा में विद्यार्थी के मध्य संबंध और स्नेह का, विश्वास का, सम्मान का, सबका होना चाहिए भाई। सही आंसर क्या है आपके पास? चौथा है। ये सब डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन है ना। शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान, ये फ्रोबेल वाला एक ठो बिल्कुल आना चाहिए, है ना। ये किंडरगार्टन जो है उसका प्रतिपादक था, के जी वन के जी टू आजकल जो चलता है। एक अच्छा शिक्षक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है, ठीक है ना। प्रतियोगिता की भावना, सहयोग की भावना, प्रतिद्वंदिता भावना, तटस्थता की भावना। देखो आप लोग ना ये दोनों को तो नहीं लगा, लेकिन इन दोनों में बड़ा ही क्या है, कंफ्यूजन है। तो सही आंसर क्या है ना, सहयोग की भावना, ठीक है। 46 आंसर दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा लागू किया था, ये आप याद रखना, 2009 में लागू किया था। एक चीज़ और रखना, ये देखिए जैसे जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है, ये वीडियो ऑलरेडी डला हुआ है चैनल में, आप देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण प्रभाव शिक्षण की प्रभावकारिता पर निर्भर करता है? ठीक है, महत्व कौन सा महत्वपूर्ण प्रभाव शिक्षक की प्रभावकारिता पर निर्भर, विद्यालय की संरचना, शिक्षक को विषय की समझ, शिक्षक की योग्यता, शिक्षक की लिखावट। तो इसका जो कंफ्यूजन कहाँ हो रहा है मालूम, इन दोनों में। आप इन दोनों में एक ठोक लगाओगे तो देखो शिक्षक की योग्यता, देखो यदि शिक्षक योग्यता एमएससी बीएससी जितना भी है, लेकिन उसको विषय की समझ नहीं है ना, तो फिर वो पढ़ाई लिखाई कोई काम का नहीं। इसीलिए कई बार कम पढ़े लिखे जो शिक्षक हैं ना, वो ज़्यादा प्रभावी हो जाते हैं ज़्यादा पढ़े लिखे से। तो ये शिक्षण प्रक्रिया में ना विषय की समझ वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि योग्यता। राइट आंसर इज टू.
प्रयास एवं भूल के सिद्धांत जो है के प्रतिपादक हैं, तो सब जानते हैं इसको, ये थॉर्नडाइक है, ये वो बिल्ली का प्रयोग याद रखिए, थॉर्नडाइक। ये बच्चा अपने बच्चे पर किसने प्रयोग किया था? पियाजे ने प्रयोग किया था। नेक्स्ट, उस मनोवैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया था। ये फैक्ट है, एबिंगहास ने किया था। नेक्स्ट, तो ये हो गया पचास क्वेश्चन। आ, ये पचासों क्वेश्चन का पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।